मोहम्मद खान बंगश को और नज़दीक से समझने के लिए हिस्ट्री ऑफ farrukhabad ने रिसर्च जारी रखी है। अपनी पिछली पोस्ट के जरिए नवाब मोहम्मद खान बंगश के भाई नवाब हिम्मत खान की संपूर्ण जानकारी प्रस्तुत की थी, जिसके अंतर्गत हमने मशहूर शायर मुस्तफ़ा खान शाफ्ता के मुस्तफ़ा कासल जहांगीराबाद मेरठ से कनेक्शन स्थापित किया था। प्रस्तुत पोस्ट में हम बंगश नवाब फर्रुखाबाद के jarral कनेक्शन का जिक्र करेंगे। नवाब नियाज मोहम्मद खान की बहन का विवाह राजौरी के एची सरदार बहादुर लेफ्टिनेंट कर्नल राजा अताउल्ला खान से हुआ था। इन्होंने स्वयं बताया ये जर्रल राजपूत है। इनके यहाँ भी दीपावली बड़े शौक से मनाई जाती है। इनका एक संदेश प्राप्त हुआ था। There are Jarrals in the United States, Kashmir, Punjab etc who did not convert. They are from our Bradari no matter what their religion is. It is a happy occasion and we all must share happiness. Farrukhabad का इतिहास फेसबुक पर अपलोड करने के बाद हमारे पास देश व विदेश खासकर पाकिस्तान से क्लेम आने लगे। उनका क्लेम था कि वे मोहम्मद बंगश खानन के वंशज है। जब हमने उनसे तस्दीक करने को कहा तो कई ऐसा नहीं कर सके। एक दुर्लभ चित्र राजा इरफानुल्लाह नवाब वजीराबाद पाकिस्तान के सौजन्य से प्राप्त हुआ। यह अठारह सौ सत्तावन गदर के पहले का चित्र लगता है। राजा साहब सरदार बहादुर लेफ्टिनेंट कर्नल राजा अताउल्ला खान राजौरी निवासी के परपौत्र है। सरदार बहादुर लेफ्टिनेंट कर्नल राजा अताउल्ला खान राजौरी निवासी गदर के समय हडसन हॉर्स ब्रिगेड में रिसालदार हवलदार के पद पर फतेहगढ़ में कार्यरत थे। इनका विवाह नवाब नियाज मोहम्मद खान एस ओ नवाब सरबुलंद खान की बहन के साथ संपन्न हुआ था। नवाब नियाज मोहम्मद खानन मोहम्मद खान बंगश के भतीजे थे। जिस किले का चित्र राजा इरफानुल्लाह साहब ने भेजा था वह फतेहगढ़ किले का नक्शा था। किला नवाब मोहम्मद खान बंगश द्वारा सत्रह सौ चौदह में बनवाया गया था। पंद्रह सौ गज में फैला किला, जिसमें दस बुर्ज है, चारों ओर सूखी खाई है, जो आज भी ऐसी ही है। ये फतेहगढ़ का किला है। जब अवध, मराठा व जाटों की संयुक्त शक्ति ने नवाब अहमद खान बंगश पर हमला किया तो नवाब ने तीनों ओर से खाई में सेना लगाकर आक्रमण नाकाम कर दिया। इस जीत की खुशी में किले का नाम फतेहगढ़ पड़ा। इसके बाद से शहर फतेहगढ़ नाम से पुकारा जाने लगा। यह अठारह सौ सत्तावन गदर के पहले का चित्र लगता है। बीच में किले की तीन तरफ की दीवारें साफ नजर आती है। किले के अंदर मंदिर मस्जिद स्पष्ट देखी जा सकती है। चित्र के निचले भाग पर वह गेट जो आज भी गंगा पुल के तिराहे पर खड़ा है, स्पष्ट देखा जा सकता है, जहां सिपाही पहरे पर खड़े दिखते हैं। किले के चारों ओर निगाह दौड़ाने पर घाटियां ही घाटियां दिखाई देती है। इन घाटियों की वजह से इस जगह को घटिया घाट कहा गया। चित्र के दाएं ऊपर रखा चर्च दिखाई दे रहा है। कहते हैं इतिहास जब दिखने लगता है तो स्वयं बोलता है। किताबों में वर्णित है। फर्रुखाबाद कभी बागों का शहर था, जो आज भी है।